अब Pronoun चेंज टेंस और एडवर्ब से मुश्किल होता है। डरा नहीं रही हूँ, जगा रही हूँ, कोई सो गया है तो जाग जाओ। जितना आसान टेंस और एडवर्ब था, उतनी आसानी से Pronoun नहीं होगा। तो समझो क्यों नहीं होगा। एक सेंटेंस सपोज मैंने बना दिया, he said to me, कुछ छोटा सा सेंटेंस बनाना पड़ेगा, स्पेस कम है, जो मैं कर रही हूँ यही लिख दूँ। मैं तो कुछ एडवर्ब भी डालना चाह रही थी, एडवर्ब डालने की कोशिश, अरे नहीं हो पा रहा। एडवर्ब घुसेड़ देंगे अब की बार, तो शब्द छोटे छोटे कर दिए और ये एडवर्ब भी फिट, समझ गए? वो स्माइलिंग स्लीपिंग उधर तक घुस गए, टुडे फिट ही नहीं हो रहा था। चलिए अब मैं कहना चाह रही हूँ, ये स्पीच कौन सी है पहले तुम बताओ। डायरेक्ट स्पीच के दो हिस्से होते हैं, वर्ब वाला कौन सा है और इधर वाला। आपने ना रिपोर्टेड स्पीच में ये देखना है कि Pronoun का पहला पर्सन है, दूसरा है या तीसरा। फिर से कोई चुगलियां कर रहा है, अरे मेरे को जाने दो भाई, फिर कर लेना, अभी सामने के सामने करोगे। और लड़का है, लड़के हैं दो, कुछ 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 लगे हुए हैं। आइए, Pronoun का पहला पर्सन है, दूसरा है, या भूल गए हो तो फर्स्ट पर्सन थे ये, सेकंड, और बचे हुए सारे ही she it they, या किसी का नाम बोलो, किसी का नाम बोलो। अपना तो मुझे पता ही था, तुम्हारा सुनना चाहती थी। हमेशा ऐसे केस में मैं अपना ही लिख रही होती हूँ, इसलिए पूछ रही थी कुछ नया बता दो। आई और we first person, you second person, बचे हुए सारे। आई और वी का परिवार फर्स्ट पर्सन होगा, परिवार यानी I, my, mine, me, we, our, ours, us. You का परिवार सेकंड पर्सन होगा, you, your, yours, you. Personal pronoun याद है? उसमें टेबल कराई थी, वो टेबल दिमाग में रखनी पड़ेगी। याद है टेबल? पक्का याद है? झूठ तो नहीं बोल रहे? मैं दोबारा लिख दूंगी, मेरे हाथ नहीं टूटेंगे। पक्का याद है? ठीक है भाई। फिर अगर आपको रिपोर्टेड स्पीच में फर्स्ट पर्सन दिखे तो उसे वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे। वर्ब का सब्जेक्ट यहां पे होगा। वर्ब समझ रहे हो? रिपोर्टेड वर्ब, इसको वर्ब बोल रही हूं। वर्ब का सब्जेक्ट, सेकंड पर्सन वर्ब के ये रहा ऑब्जेक्ट, थर्ड पर्सन चेंज, तो एक सुलझी हुई सी नजरों से अगर देखा जाए तो आई, वी और यू ही तो बदल रहे हैं, बाकी सब तो सेम। देखो, या तो आई बदल रहा है, या वी बदल रहा है, या यू, सिर्फ तीन बदलने हैं, बाकी सारे सेम टू सेम। ही है तो ही, शी है तो she, it है तो इट, दे है तो दे, किसी का भी नाम है तो नाम, नाम यानी स्टूडेंट भी नाम है, क्लास भी नाम है, टीचर भी नाम है, बेंच भी नाम है, कुर्सी, कंप्यूटर, सब के सब नाम है, सेम टू। यही एकमात्र गलती है जो मैंने बच्चों को Pronoun में करते हुए देखा है, क्योंकि यहाँ पे लिखा होता है स्टूडेंट और उसको इधर उधर से बदल रहे होते हैं, सेम टू सेम। यहाँ लिखा होता है क्लास, उसको इधर उधर से बदल रहे हैं, इट लगा रहे हैं। भाई Narration में तो Pronoun आता है, नहीं आता। थर्ड पर्सन है तो सेम टू सेम। तीन ही बदलने की कोशिश करो, आई दिखे तो उसका परिवार, वी दिखे तो, या फिर यू दिखे तो, बाकी सारे as it is indirect speech में सेम टू सेम। क्या हमें समझ आया? पक्का आया? एक और चीज जहां बच्चे कंफ्यूज होते हैं, जिस शब्द की जगह रखोगे उसी लेवल का शब्द होना चाहिए। पहले दिमाग में शब्दों को घुमा लो। जिस शब्द की जगह बिठा रहे हो, जिस शब्द को हटा रहे हो, उसकी जगह उसी लेवल का शब्द आएगा। यानी सब्जेक्ट को हटा रहे हो तो सब्जेक्ट ही आएगा, ऑब्जेक्ट को हटा रहे हो तो पोजेशन हटा रहे हो तो, समझ आया कि नहीं आया? और खुल के बताते हैं। यहां पे आए है कौन सा पर्सन? सब्जेक्ट है पर, है ना, सब्जेक्ट है। किसके हिसाब से बदलना है? वर्ब के सब्जेक्ट के हिसाब से, पर ही भी पहले से ही सब्जेक्ट है तो कुछ करना ही नहीं पड़ा। आई की जगह सीधा कौन आ गया?